दोस्तो आज यानी 4 अक्टूबर से लेके और 28 अक्टूबर तक का ओफर है जियो का जियो फोन और भे सस्ता हो गया है ये अब सिर्फ आपको 699 रुपय में मिलेगा कैसे मिलेगा पूरी जानगारी के लिए इस वीडियो को लाश्ट तक देखिए नमस्कार दोस्तो मैं हूँ ससे और आप देख रहे हैं ससे सुकला टेक योटूब चैनल दोस्तो दिपावली के मौके पे जियो फोन ने ये ओफर निकाला है कि जियो फोन अब आपको सिर्फ 699 रुपय में दिया जाएगा ये ओफर सिर्फ 4 अक्टूबर से लेके और 28 अक्ट लीजिए क्योंकि यही सही टाइम है कम पैसे में जियो फोन को लेने का तो अब बात कर लेते हैं कि 699 में आपको क्या मिलता है दोस्तो इसमें कोई एक्स्चेंज ओफर ने कोई पूराना मोबाईल नहीं जमा करना है कुछ भी नहीं करना है सिर्फ आपको 699 रुपय देने ह हैं तो आपको 99 का रिचार्ज कराना अनिवार्ज है लेकिन जियो की तरफ से ये दावा किया गया है कि ये 699 रुपय आपको आने वाले 6-7 महिनों में आपको वापस मिल जाएंगे कैसे वो भी मैं आपको बताता हूँ जब आप जियो फोन खरीदेंगे तो आप 699 रुपय का रिचार्ज आप कराएंगे टोटल आपका लगबग 800 रुपय लग रहा है एक जियो फोन लेने में और जियो फोन लेने के बाद आपको जो बेनिफिट मिल रहा है वो मिल रहा है कि आपको एक महिने के लिए आपको नेट और कॉल 512 MB डाटा पर डे और कॉल एक महिने तक free मिलेगा लेकिन ये आपको return कैसे मिलेगा 699 रुपय ये भी मैं बताता हूँ अब इसमें customer को करना क्या होगा इसके कुछ term and condition है इसमें customer को करना क्या होगा कि आपको हर महिने अगले 7 महिने तक हर महिने आपको 99 का recharge करवाना है अपने जियो फोन में जब आप 99 के recharge करवाते हैं तो इसमें आपको benefit मिलता है 512 MB data per day और unlimited call और SMS आपको मिल जाता है तो इसमें आपको क्या होगा कि जब आप 99 के recharge अपने तरफ से कराएंगे तो जियो के तरफ से भी आपको और 99 रुपीज का benefit आपको उस महिने में दे दिया जाएगा जैसे कि आपको 512 MB data अगर मिलता है तो साथ में आपको 512 MB और data जियो के तरफ से per day आपको free में दिया जाएगा तो इस तरह से वो लोग बोल रहे हैं कि आप 99 के recharge आप करवा रहे हैं और 99 के facility अपने तरफ से हम extra दे रहे हैं तो ऐसे में 7 महिने में आपका 700 रुपए ये 699 रुपए आपका निकल जाएगा दोस्तो यही है प्लान यही है दिपावली का जियो ओफर 699 में आपको जियो फोन इसी तरीके से मिल रहा है तो आज के लिए सिर्फ इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारे के साथ तब तक के लिए गुडबाए